पहला क्वेश्चन है, बलबन ने दीवान ए अर्ज की स्थापना की थी, यह कौन सा विभाग था? तो उत्तर सैन्य विभाग। दक्षिण में विजय प्राप्त करने वाला दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान कौन था? तो उत्तर अलाउद्दीन खिलजी। लोदी वंश के किस शासक ने राजधानी को सर्वप्रथम दिल्ली से आगरा स्थानांतरित किया? तो उत्तर सिकंदर लोदी ने। अलाउद्दीन द्वारा निर्माण कराया गया अलाई दरवाजा किसका प्रवेश द्वार है? तो उत्तर कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का। स्वतंत्रता के पश्चात हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक स्थल किस राज्य में खोजे गए? तो उत्तर गुजरात राज्य में। देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस काल की मंदिर कला का सर्वोत्तम उदाहरण माना जाता है? तो उत्तर गुप्तकालीन मंदिर कला का। सल्तनत काल का वह प्रथम शासक कौन था जिसने भूमि की नाप जोख कराई तथा राज्य की समस्त भूमि को खालसा भूमि के अंतर्गत कर दिया? तो उत्तर अलाउद्दीन खिलजी ने। ऐसे पहले भारतीय कौन थे जिन्हें अंग्रेजों ने किसी प्रांत का गवर्नर बनाया? तो उत्तर सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। विजयनगर कृष्णदेव राय की रचना आमुक्त माल्यद का वर्ण विषय क्या है? तो उत्तर लोक प्रशासन एवं विदेश नीति। गोलकुंडा के मुस्लिम राज्य का उदय किस प्राचीन हिंदू साम्राज्य के अवशेषों पर हुआ? तो उत्तर वारंगल। सिविल सेवाओं में भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन किस वर्ष से शुरू किया गया? तो उत्तर अठारह ईस्वी से। कृष्णदेव राय ने आमुक्त माल्यद ग्रंथ की रचना किस भाषा में की थी? तो उत्तर तेलुगु भाषा में। महमूद शाह तृतीय के शासनकाल में बहमनी साम्राज्य की यात्रा करने वाला विदेशी यात्री था। तो उत्तर एथेनेसियस निकितिन। किस पल्लव शासक के शासनकाल में हेनसांग ने कराची की यात्रा की थी? तो उत्तर नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में। बौद्ध संगीतियां का आयोजन किस प्रयोजन से किया गया? तो उत्तर बुद्ध की शिक्षाओं के समाकलन तथा विवादों के निपटारे के लिए। त्रिपिटक के अंग हैं। तो उत्तर विनय, सुत और अभिधम्म। अमीर खुसरो रचित खजैन उल फतूह किस शासक के संबंध में जानकारी देता है? तो उत्तर अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में। दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा थी। तो उत्तर फारसी।
कौटिल्य के अर्थशास्त्र से किसकी महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है? तो उत्तर मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था की। रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागानंद नामक तीन प्रसिद्ध नाटकों की रचना किसने की? तो उत्तर हर्ष ने। भारत की प्रथम विकसित सैंधव सभ्यता के संबंध में जानकारी प्राप्त करने का एकमात्र स्रोत है। तो उत्तर उत्खननों से प्राप्त नगरा अवशेष। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सैनिकों को भी वेतन भू राजस्व के रूप में देने की प्रथा शुरू की थी? तो उत्तर फिरोज तुगलक ने। मध्यकालीन किस नगर को शिवराज ए हिंद की उपाधि से नवाजा गया था? तो उत्तर जौनपुर को। तो फ्रेंड्स, सभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्द ही एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।